लखीमपोर खीरी जनपद के भीरा कस्मा में जहरीली शडाब बनाने वाले फरार चल रहे आरूपी को पकड़ने गई पुलिस टीम पर उसके परिजिनों समेत अने लोगों ने हमला बोल दिया इस दुरान आरोपी के परिजिनों समेत अने लोगों ने पुलिस की टीम के साथ हाथा पाई कर दी, पत्थर बाजी के जीप के शीशे तोड़ दिये इस दुरान पुलिस की टीम ने किसी तरह भाग कर अपनी जान बचाई इसके बाद हमलावरों ने नेशनल हाईवे पर जाम लगा दिया, ओगरे लोगों ने कई अनेवानों में भी तोड़ फोर की, बवाल में तीन सिपाही घायल हुए है वहीं S.P. ने मौके का निरिक्षन कर कारवाई का निर्देश दिया है दरसल भीरा पलिया हाईवे के किनारे महावता समुदाई के लोग रहते हैं यहीं का शिवकुमार जहरीली शिराब बनाने के मामले में फरार चल रहा था जिसके तलाश में सूशना के बाद पुलिस की टीम आज सुबै नौ बजे वहाँ पहुची थी इस दुरान आरूपी दुकान पर सामान लेने जा रहा था जिसे पुलिस टीम ने दबोच लेया और जीप में बठा कर थाने ले जाने लगी इसी बीच उसके परिवार समेत महावता समुताय के लोगों ने लाठी डंडे लेकर मौके पर पुलिस जीप को घेर लेया महिलाए पुलिस की जीप के आगे लेट गई और इस दुरान पकड़ा गया आरूपी शिबकुमार भाग निकला 25 घटना को लेकर S.P. गड़ेश प्रसाथ साहा ने कहा कि पुलिस टीम परार आरूपी को पकड़ने गई थी जो पुलिस को देख कर भाग निकला इस दुरान कुछ लोगों ने विरोत किया पुलिस कर्मियों के साथ मारपीट की घटना नहीं होई है मामले की जाच की जा रही है परार आरूपी के तलाश में पुलिस की टीमें लगा दी गई है और दोशी किसी भी व्यक्ति को बक्षा नहीं जाएगा